नमस्कार मा की रसोई में आपका स्वागत है मैं मम्ता शर्मा आज बनाने जा रहे हूं नारियल नीम्बू सोडा वाटर नारियल नीम्बू सोडा वाटर बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए सबसे पहले नारियल को चाकू की मदद से काट कर पानी को निकाल लेंगे जो के हमने नारियल को पहले से ही काट लिया था छलनी रखकर नारियल पानी को चान लेंगे स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार चीनी, बरफ आवशक्ता अनुसार, नीमबू कारस, स्वाद अनुसार ग्लास में नारियल पानी को डालेंगे इसको हम आधे से थोड़ा ज़्यादा भरेंगे चमत से चलाते हुए सामगरी को मिलाएंगे जब तक की चीनी अच्छे से ना मिल जाए हमारी ये रेसेपी आपको पसंद आई है तो लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करें यानि की हमारे चैनल की सदश्यता अवश्य लें बाकी बचे खाली ग्लास को सोडा वाटर से भर देंगे और चमत से चलाते हुए मिलाएंगे एक नारियल में लगभग 200 मिली लीटर पानी होता है नारियल नीम्बू सोडा वाटर बनकर तयार हो चुका है गर्मियों में यह सरीर को थंड़क पहुचाता है और लू से बचाता है नारियल नीम्बू सोडा वाटर थंड़ा थंड़ा परोसेंगे हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में बताएं और यदि आपका कोई सवाल है तो उसको भी आप पूच सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल की सदस्चता आवश्ये लें यानि की सब्सक्राइब करें इस वीडि को आप हमारी बैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ धन्यवाद